नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत सरकार ने अभी हाल फिलहाल में चाइना की चौवन ऐप्स को फिर से बैन कर दिया है। 2020 के अंदर भी बैन किया गया था काफ़ी सारी ऐप्स को, अभी फिर से चौवन ऐप्स को बैन कर दिया गया है। अब जानना यह है कि क्या ये 54 ऐप्स जो बैन की गई हैं या प्रतिबंध की गई हैं, क्या इनसे भारत के जो आईटी सेक्टर है उसमें कोई हेल्प हो पाएगी? साथ ही साथ हम दो चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे कि करना चाहिए था तो मतलब कि इसके फायदे क्या हैं और इसके नुकसान क्या हैं, ये दोनों ही चीज़ें हम जो है इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो अभी जैसे कि home ministry of home affairs ने 54 जो चाइनीज मोबाइल एप्लीकेशंस हैं उनके ऊपर प्रतिबंध लगाने के लिए जो सिफारिश की है, जिसमें सबसे एक लोकप्रिय गेम का नाम सामने आ रहा है Garena Free Fire करके। फ्री फायर काफ़ी एक पॉपुलर गेम है जो बच्चों बच्चे जो हैं वो इसको बहुत ज़्यादा खेलते हैं। और इसको जो ये बंद करने के पीछे रीज़न ये दिया जा रहा है कि कहीं ना कहीं इससे privacy और नेशनल सिक्योरिटी को खतरा हो रहा है। खैर, ये पिछली वाली जो 2020 के अंदर टिकटॉक बैन की गई थी, जिसके अंदर शॉर्ट्स वीडियो बनाकर अपलोड की जा रही थी, काफ़ी पॉपुलर एक ऐप थी, इसको भी बैन किया गया था। तो रीज़न यही दिया गया था कि यहाँ पर जो है इससे privacy और नेशनल सिक्योरिटी को खतरा हो रहा है। एक डेटा जो चोरी कर रहे हैं हम, देखिए डेटा चोरी हो रहा है नो डाउट, इससे होता है, मतलब कि बहुत सारी एप्लीकेशन है जो डेटा चुराकर किसी और को, थर्ड पार्टी को बेच रही हैं वो, क्लियर। तो यहाँ पर बैन की गई है, ये तो एक रीजन यहाँ पर हो गया। अब भारत में जो ये, भारत ने जो इन ऐप्स के ऊपर प्रतिबंध लगाया है वो केवल एक जियोपॉलिटिकल कदम ही नहीं है, बल्कि एक देखा जाए तो कहीं ना कहीं भारत में एक आर्थिक प्रभाव पहुंचाने का, मतलब कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें उससे फायदा हो, हमारे सेक्टर वहां पर जो है आईटी सेक्टर, उनको कहीं ना कहीं फायदा हो, एक तरीके का ये भी एक कदम मतलब सोचा जा रहा है कि हाँ भारत सरकार ने ये भी इसलिए किया है। अब एक चीज आपको जाननी चाहिए कि भारत और चीन के मतलब कि भारत सबसे ज्यादा व्यापार किसके साथ करता है, वो चीन के साथ करता है। भले ही हमारे संबंध चीन के साथ नहीं है, लेकिन व्यापार आज तक कभी रुका नहीं है हमारा चीन के साथ। तो चीन के साथ जो हम सबसे ज्यादा जो व्यापार करते आ रहे हैं, 2021 के आंकड़े हैं, चीन और भारत के बीच में जो व्यापार हुआ है ना, 125 बिलियन अमेरिकी डॉलर का व्यापार किया गया है भारत और चीन के बीच में। और इस 125 बिलियन अमेरिकी डॉलर में से हमने जो सामान मंगाया है 100 बिलियन अमेरिकन डॉलर का, 100 बिलियन अमेरिकन डॉलर का हमने सामान चाइना से मंगाया है। तो सोचिए, हमें तो हमने सिर्फ 25, यानी कहें कि 125 रुपए का सामान हमने आ, आ, मतलब आदान प्रदान किया, जिसमें से 100 रुपए का सामान तो भारत के पास आया है ना, 25 का ही गया है। तो भाई कहीं ना कहीं तो हमारा नुकसान हुआ है यहाँ पर। भाई इससे यह पता चल रहा है कि भारत घाटे में रह रहा है चीन के साथ मतलब व्यापार करने में। और यहाँ पर सबसे ज्यादा जो व्यापार किया जा रहा है वो कहीं ना कहीं मशीनरी मंगवाई जा रही है चीन से।
तो यहाँ पर एक तरीके का ये जो कदम है, इससे कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि फायदा होगा। कि फायदा क्या है, ये जो ऐप बैन की गई है, देखिए इससे फायदा ये है कि देखिए जो चाइनीज वेबसाइट है इनका आ, मतलब कि इनको बैन करने से कहीं ना कहीं जो आ, जो भारत की जो घरेलू आईटी सेक्टर्स हैं, जो हमारे देश में जो आईटी सेक्टर वो अब यहाँ पर मतलब अपने आप को ला पाएंगी, यहाँ पर यूजर्स के अकॉर्डिंग चीज़ों को उनको प्रोवाइड करवा पाएंगे। देखिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आज की डेट में भारतीय भारतीय जो है वो क्या चाहता है उस चीज़ को समझे। और भारत की आईटी सेक्टर भले ही देखिए फ़ायदा कमाना चाहिए, डेफिनेटली भारत की ही आईटी सेक्टर को फ़ायदा कमाना चाहिए और उस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ पर ये ऐप्स गई तो तुरंत इस चीज़, ये जो होल हो गया है, एक तरीके का जो गैप हो गया है इन जो 54 ऐप्स के जाने के बाद, तो इस होल को कहीं ना कहीं भरना चाहिए भारत की आईटी कंपनी के द्वारा ही। तो कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि भारत की आईटी सेक्टर को इससे फायदा होगा। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखिए यूएस की सिलिकॉन वैली और चीन, ये दो बड़ी बड़ी जो टेक फर्म है ना, भारत को एक तरीके से उपभोक्ता के तौर में देखती हैं कि ये जो है सबसे बड़ा व्यापार बाजार है। ऑब्वियसली हम हैं, नो डाउट कि भारत जो है वो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा व्यापार बाजार है। जनसंख्या के मामले में आप देखें तो भारत दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे चाइना है, लेकिन चाइना ने अपने यहाँ पर कितनी सारी सोशल मीडिया ऐप को ऑलरेडी बैन कर रखा है, वो तो चलने ही नहीं देती वहां पर। खुद का वहां का यूट्यूब चलता है, खुद का वहां का फेसबुक चलता है, तो सब चीजें तो वहां खुद की चलती हैं। इस तरीके में बाकी कंपनीज के लिए या फिर जो देश में जो पूरी दुनिया में जो बाकी के जो देश हैं उनके लिए कहां पर सबसे बड़ा बाजार बचेगा, वो भारत बचेगा। तो यूएस हो गया और चीन हो गया, ये एक दूसरे से टक्कर में ही रहती हैं कि हाँ इस बाजार को कौन अपने अंडर लेके आएगा। तो अब ये जो मौका है वो भारत की आईटी सेक्टर के पास है कि भाई अब यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए कि जो भारत में इतना बड़ा बाजार है वो भारत की ही सेक्टर को फायदा पहुंचाए, किसी बाहर की कंपनी को ना पहुंचा पाए वो फायदा। अब कहा गया है कि भारत ने अब पैसिव डिप्लोमेसी में अब कोई भरोसा नहीं है। मतलब क्या है, देखिए इन ऐप से बंद करने पर भारत ने सीधा संदेश दे दिया चीन को कि अब ये जो निबल एंड नेगोशिएशन की जो पॉलिसी है वो अब हम उसका शिकार नहीं होंगे। साथ साथ हमने कहीं ना कहीं जो चीन की एक बहुत बड़ी महत्वाकांक्षा थी, महत्वाकांक्षा यानी एम्बिशन जो था कि चीन जो है वो 21वीं सदी में पूरी दुनिया का एक डिजिटल महाशक्ति के रूप में बनना चाह रहा था, वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित होगा। अब आप सोचेंगे चौवन ऐप्स बंद कर देने से या बैन कर देने से चाइना जो है वो पूरी दुनिया में एक डिजिटल महाशक्ति के रूप में बनने आ रहा था, तो चौवन ऐप्स भी बंद करने से क्या फायदा हो जाएगा। तो एक चीज समझना जरा कि ये जो हमने जो ऐप बैन किए हैं ना, तो ये एक तरीके से अगर चाइना को पूरी दुनिया में बाकी के हिस्सों पर अगर नियंत्रण स्थापित करना है तो चाइनी इंटरनेट, चीनी जो इंटरनेट उद्योग है उसको अपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक तरीके से ये जो एल्गोरिथम, आर्टिफिशियल एल्गोरिथम के इसकी जांच के लिए, इसके रिसर्च के लिए कितनों की जरूरत पड़ती है, भारत के 500 मिलियन नेटिजन्स जो नेट यूज करते हैं उनकी जरूरत पड़ती है ताकि ये इनके ऊपर रिसर्च कर सके। अब रिसर्च कर सके, अब हम बैन करते जा रहे हैं इनको, ये लोग कहां से मिलेंगे, तो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित होगा इनका सपना। दूसरी बात, भारत कहीं ना कहीं ये जो डेटा का महत्व है वो पहचानना सीख रहा है कि डेटा आज की डेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए यूएस के अंदर इलेक्शन हुए थे जब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इलेक्शन जीत कर आए थे, उसके अंदर सोशल मीडिया ने बहुत इंपॉर्टेंट, ट्विटर ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। तो अब हम इस बात से नकार नहीं सकते हैं, अरे ट्विटर से तो गवर्नमेंट चल रही है। तो आज की डेट में सोशल मीडिया जो है वो बहुत ज़्यादा, ये जो इंटरनेट है बहुत ज़्यादा आज की डेट में मतलब कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और जो डेटा है वो करेंसी है, पैसा नहीं है आज की डेट में। जिसके पास डेटा है भाई साहब वो अमीर है। भाई कितनी सारी कंपनीज हैं वो दूसरों का डेटा मतलब थर्ड पार्टी को बेच रही हैं। तो आज की डेट में देखिए, अब आप सोचेंगे कि डेटा कैसे इंपॉर्टेंट हो गया, सर हम तो कुछ कमाते भी नहीं है, हम कमाते नहीं है, हमारी तो कोई वैल्यू भी नहीं है, तो आप कैसे कह सकते हो कि हम जो हमारा डेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? अरे भाई आप कंपनी की नज़र में बहुत एक मूल्यवान चीज़ हो भाई, आपके लिए आपका डेटा, भाई आपको क्या पसंद है, आपको क्या खाना पसंद है, आपको क्या कहाँ जाना पसंद है, आपको क्या पहनना पसंद है, आप क्या बात करते हो, मतलब कि आपके विचार क्या हैं, सारी चीज़ें जो है आपसे ज़्यादा इंटरनेट जानता है। तो ये जो डेटा है ना आज की डेट में इसको करेंसी कहा जा रहा है। तो भारत जो है ना वो कहीं ना कहीं इस करेंसी को पहचानना सीख रहा है कि भाई इन सब चीज़ों को बाहर नहीं जाना चाहिए, ये जो डेटा है भारत का जो डेटा है वो बाहर नहीं जाने देना चाहिए। क्लियर? अब जो इसके विपक्ष में जो बातें बोली जा रही हैं इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए विपक्ष में जो बात बोली गई है कि ये कि क्या जो भारत ने डेफिनेटली देखिए भारत ने जो ये ऐप बैन की है, डेफिनेटली डेटा चोरी हो रहा है और इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए, डेफिनेटली लगाया जाना चाहिए। लेकिन एक सवाल ये उठता है, क्या केवल चाइनीज ऐप से ही डेटा लीक हो रहा है क्या? क्या और ऐप्स नहीं है? क्या और ऐप से हमारी सिक्योरिटी को खतरा नहीं हो रहा है? तो ये बात भी बहुत जेन्युइन बात है ना। आप देखें तो फेसबुक से फेसबुक से कितने लोगों का डेटा जा चुका था, अभी हाल फिलहाल में थोड़े टाइम की बात है, तो फेसबुक तो चाइनीज नहीं थी ना। तो कहा जा रहा है कि क्या चाइनीज ऐप से ही हमें डेटा मतलब कि डेटा चोरी का खतरा हो रहा है क्या? दूसरी के बाद कि ये बात बोली गई कि चाइनीज ऐप्स को अगर आप प्रतिबंधित करते हो वो एक बहुत छोटा हिस्सा है, क्योंकि भारत में कई महत्वपूर्ण और रणनीतिक रूप से संवेदनशील क्षेत्रों के साथ चीन के साथ हम बहुत सारे सेक्टर के ऊपर निर्भर डिपेंडेंट हैं। वहां पर अभी तक 118 से अधिक चाइनीज ऐप पे बंदी मतलब बैन कर दिया गया है। अब ये जो ऐप है इसको, ये जो ये जो ऐप बैन की गई है, अब ये जो बैलेंस है, ये कहीं की जो गैप आ गया है, इसको भरने के लिए क्या हमारे देश के जो आईटी सेक्टर वो क्या इसमें सक्षम हो पाएंगे? खैर यहाँ पर जो ये अखबार है द हिंदू है, इसमें इन्होंने कहा है कि इसको रोकने में सक्षम मतलब इतनी पावर नहीं है भारत के आईटी सेक्टर के पास। देखिए देखिए ये भी एक आगे चल के मैं आपको बात बताऊंगा कि भाई क्यों नहीं है हम यहाँ पर। अब बात करें, ऐसा नहीं है कि भारत के पास क्षमता कम है, इतनी बड़ी कंपनीज के भारत के ही सीईओ बन के बैठे हैं। देखिए रीजन ये है कि भारत जो है ना दूसरों को सर्विस प्रोवाइड करने में लगा हुआ है। भारत का जो दिमाग है इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो दूसरों की कंपनीज में जा जाकर वहां की कंपनीज को सेवा प्रोवाइड कर रहा है, बजाय ये कि वो अपने देश में अपने ही लोगों के लिए कुछ ऐसा कर सके कि वहां पर सेवाएं प्रोवाइड करा सके। अब यहाँ पर जितनी भी चाइनीज ऐप को बैन कर दिया गया उसकी अनुपस्थिति हुई है, उसकी प्रेजेंस नहीं रही है। अब वहां पर भारतीय जो उद्यमी हैं वो दूसरे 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 मौजूदा फर्मों पर मतलब अपनी सेवाएं देने जाएंगे, बावजूद इसके कि वो खुद की कोई हाई क्वालिटी की कोई सेवा भारत को अपनी तरफ से भारत की जनता को दे, जो भारत की जनता जो वो डेली यूज कर रही है, उस चीज को ध्यान में रखते हुए वो खुद कुछ ऐसा क्रिएट करें, बल्कि कि दूसरी कंपनीज को सेवा देने के बजाय खुद का अपना एक स्टार्टअप लेके आए यहाँ पर। अब नेटिजन्स, अब देखिए मैंने क्या, देखिए नेटिजन्स की जरूरत पड़ती है। नेटिजन्स क्या होते हैं, मैंने आपको बताया कि जो डेली जो है वो नेट यूज करने वाले नेटिजन्स, यानी नेट प्लस में सिटीजन्स, इस ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। तो नेटिजन्स हमारे देश में देखिए बहुत बड़ी संख्या में है। अब यहाँ पर हमारे देश में एक चीज भी है कि भाषा अलग-अलग क्षेत्रों की अपनी-अपनी एक भाषा है, तो कहीं ना कहीं ये भाषा जो है वो एक बाधा के रूप में आती है। तो इसको कैसे यूज किया जाए, तो ये तो बहुत एक अवसर है हमारे सामने कि इसको कैसे यूज किया जाए, एक अपॉर्चुनिटी के तौर में देखना चाहिए इसको। ऐसे नहीं कि अरे यार इसकी भाषा तो दूसरी है, हम इस पर कैसे पहुंचेंगे। यही तो टेक्नोलॉजी है कि आप उस तक कैसे पहुंचोगे, ये चैलेंज है आपके सामने, अवसर है आपके सामने, अपॉर्चुनिटी है। तो ये चीज है कि भैया जो भारत की कंपनीज हैं आईटी सेक्टर, उनको इन चीज के ऊपर ध्यान देना होगा। दूसरी प्रकार कि भारत में जो अलग-अलग छोटे-छोटे जो व्यापार हैं उनका खुद का एक अलग लोकल सिस्टम बनाया जाए, वहां पर उनको कुछ अलग से इंटरनेट सुविधाएं प्रोवाइड करवाई जाए, वो खुद का एक अपना इंटरनेट मतलब कि अपना खुद का बाजार तैयार कर सकें इंटरनेट के ऊपर ही, ताकि वहां पर उनको हेल्प हो सके। क्लियर। और जैसे कि कहा गया कि, कि भारत को ना अपने ही, भारत की जो आईटी सेक्टर है उसको अपने भारत के लोगों की आवश्यकताओं को जानना होगा, उनकी प्राथमिकताओं पर ध्यान केंद्रित करना होगा कि वो क्या चाहते हैं। और अगर उनको पता चलता है कि भाई भारत की जनसंख्या या भारत के जो लोग हैं वो क्या चाहते हैं, अगर उनको ये चीज़ें पता चल रही हैं तो वो कहीं ना कहीं इस चीज़ का यूज अपने कमर्शियल अपॉर्चुनिटी के लिए करें। देखिए कमाए, बेशक कमाए भारत की कंपनी, लेकिन भारत की ही कंपनी कमाए, बात ये आती है इंपॉर्टेंट। बाहर की कमा कर लेके जा रही है तो बाहर बाहर ही रुपया लेके जा रही है ना, भारत को क्या मिल रहा है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखा जाए तो सेक्टर कम नहीं है, हम कहाँ कहाँ पर अपनी पहुंच बढ़ा सकते हैं। जैसे कि हम market price, specific market price के ऊपर बहुत सारी ऐप्स हैं वो बना सकते हैं। जो लोकल ट्रेन है, लोकल बस है, इनके रूट के लिए, रूट के ऊपर ऑलरेडी ऐप्स हैं और अच्छा कैसे बना सकते हैं। या फिर कहें हम नॉन ट्रेडिशनल बैंकिंग और लेंडिंग है यानी उधार देने वाली ऐप्स हैं, इनके ऊपर कैसे काम करें, एजुकेशन के ऊपर कैसे काम करें, इनके ऊपर ऐप्स होगी, हेल्थ हो गया, ऑनलाइन सेल हो गया या एडवर्टाइजिंग टूल्स हो गए, इनके लिए भी हम बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा सकते हैं। इतना कुछ सेक्टर है हमारे सामने, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें हैं जो भारत की आईटी सेक्टर को समझनी होगी और इनके ऊपर काम करना होगा। उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होगी। देखिए इससे फ़ायदा ही होने वाला है भारत को, अगर भारत की आईटी सेक्टर सही ढंग से काम करती हैं, इस चीज़ को समझती हैं। ऑब्वियसली वो कर रही हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर रही हैं। अब मैंने कहा ना सक्षम नहीं है, क्योंकि भारत के बहुत सारे जो ब्रेन ड्रेन होता है ना कि बाहर की कंपनियों में ज़्यादा अपनी सर्विस प्रोवाइड कर देते हैं, बावजूद इसके कि वो भारत को खुद को नहीं समझ पा रहे कि भारत में कैसी रिक्वायरमेंट है, उसको समझना चाहिए और यहीं पर यहाँ के लोगों के लिए ही चीज़ें बुरानी चाहिए यहाँ पर। उम्मीद करता हूं कि पूरा लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा और इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो थोड़ा बहुत लाइक भी कर दीजिएगा वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.